नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। जनरल बिपिन रावत आज जब अपने अंतिम संस्कार पर निकलेंगे तो वो मौका सिर्फ उन्हें अंतिम सलामी देने का नहीं होगा, बल्कि वो पल होगा जब हम उन तस्वीरों को अपनी स्मृतियों में समेट लेंगे हमेशा हमेशा के लिए और आने वाली पीढ़ियों को गर्व के साथ बताएंगे कि हमने देश के पहले सी डी एस को देखा है और हमने जनरल बिपिन रावत को देखा है और कुन्नूर हेलीकॉप्टर हादसे के शिकार देश के शूरवीर योद्धाओं को आज पूरा देश नम आंखों से श्रद्धांजलि देता है। और इसके साथ ही देश के पहले सी डी एस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका को आज अंतिम विदाई दी जानी है। सुबह ग्यारह बजे जनरल को और उनकी पत्नी को पार्थिव शरीर जो है वो उनके दिल्ली के आवास पर अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। इससे पहले कल पी एम मोदी समेत कई लोगों ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। दिल्ली के पालम एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री मोदी ने सी डी एस बिपिन रावत समेत सभी तेरह शहीदों को दी श्रद्धांजलि और इसके साथ ही परिजनों को भी मुलाकात की है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, एन सी ए और अजीत डोभाल और तीनों सेना प्रमुखों ने भी शहीदों को श्रद्धांजलि दी है। रक्षा मंत्री भी शहीदों के परिवार वालों से मिले और सी डी एस बिपिन रावत, पत्नी Madhulika Rawat, brigadier L S Lidder और विवेक कुमार के पार्थिव शरीर की पहचान हुई है। नौ शहीदों की पहचान होना बाकी है। तमिलनाडु के वेलिंगटन आर्मी हॉस्पिटल में सेना और सी एम स्टालिन ने जनरल रावत समेत सभी तेरह लोगों को श्रद्धांजलि दी। जनरल बिपिन रावत का पार्थिव शरीर दिल्ली के तेरह कामराज मार्ग पर उनके आवास पर लाने के बाद आज लोग उनके अंतिम दर्शन कर सकेंगे। और इसके साथ ही आपको बता दें कि बिपिन रावत के साथ साथ उनकी पत्नी मधुलिका रावत के पार्थिव शरीर को भी अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। सुबह ग्यारह बजे पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। सुबह ग्यारह बजे ही दोपहर साढ़े बारह बजे तक गणमान्य लोग उन्हें श्रद्धांजलि देंगे। दोपहर आपकी बात बात कर ली जाए तो वहां पर साढ़े बारह बजे से दो बजे तक सैन्य अफसर उन्हें अंतिम विदाई देंगे और दोपहर दो बजे के बाद उनकी अंतिम यात्रा शुरू होगी। आपको बता दें कि अंतिम यात्रा पूरे सैन्य सम्मान और के साथ ही निकाली जाएगी और इसके लिए जो इंतजाम किए जा रहे हैं वो भी अभूतपूर्व होगा। तमिलनाडु में कुन्नूर के पास हुए हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए सी डी एस बिपिन रावत का अंतिम संस्कार आज दिल्ली कैंट के बरार स्क्वायर शमशान गृह में होगा और ये सुबह ग्यारह बजे से ही आम लोग पर अंतिम दर्शन कर सकेंगे। इसके बाद दोपहर दो बजे अंतिम यात्रा निकलेगी। सी डी एस बिपिन रावत के अंतिम संस्कार में भाग लेने के लिए श्रीलंका, नेपाल और भूटान जैसे भारत के पड़ोसी देशों से भी सैन्य हस्तियां दिल्ली आएंगे और सी डी एस जनरल बिपिन रावत के अंतिम संस्कार में श्रीलंका के सी डी एस और सेना कमांडर जनरल शावेंद्र सिल्वा शामिल होंगे और साथ ही पूर्व एडमिरल वेजू गोडवा भी उसमें आएंगे। और इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि अंतिम संस्कार में नेपाली सेना का प्रतिनिधित्व vice chief of army staff lieutenant general करेंगे और कृष्ण कार्की करेंगे। और वहीं रॉयल भूटान सेना का प्रतिनिधित्व ब्रिगेडियर दोरजी रिनचेन करेंगे। और कल भूटान के राज परिवार के सी डी एस जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि दी थी। आपको बता दें कि दिल्ली कैंट के बकार स्क्वाड्रन में भी आज सुबह नौ बजे ब्रिगेडियर एल एस लीडर का भी अंतिम संस्कार होगा। हेलीकॉप्टर हादसे में इनका जनरल रावत के साथ ही निधन हुआ था और हादसे में बिपिन रावत की पत्नी मधुलिका रावत का भी निधन हुआ था। और इससे पहले कल दिल्ली के पालम एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनरल बिपिन रावत समेत सभी तेरह शहीदों को श्रद्धांजलि दी और परिजनों से भी मुलाकात की। इस दौरान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, एन एस ए अजीत डोभाल डोभाल और तीनों सेना प्रमुखों ने भी शहीदों को श्रद्धांजलि दी। आज कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी सी डी एस बिपिन रावत का अंतिम दर्शन करेंगे। दिल्ली एन सी आर प्रदूषण मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। पिछले हफ्ते की सख्त सुनवाई के बाद केंद्र सरकार ने एक टास्क फोर्स समेत चालीस उड़न दस्तों का गठन किया था और जिस पर आज कोर्ट मामले में हुई सुनवाई पर रिपोर्ट लेगा। और इसके साथ ही आपको बता दें कि अदालत आज दिल्ली और आसपास के इलाकों में इलाकों से ही निर्माण कार्य पर लगी रोक को हटाने पर भी विचार कर सकता है। गौरतलब है कि इससे पहले हुई सुनवाई में कोर्ट ने दिल्ली में प्रदूषण के स्तर को देखते हुए गैर जरूरी निर्माण कार्यों पर रोक लगाने का आदेश दिया था। और बता दें आपको कि कोर्ट ने बीती सुनवाई में इस बात पर असंतोष जताया था कि एन सी आर में होने वाले प्रदूषण को लेकर केंद्र सरकार ने पिछले साल जो आयोग बनाया था वो सफल नहीं हो पा रहा है। और कोर्ट ने यह भी कहा कि आयोग के पास अपने निर्देशों को लागू कराने की कोई कानूनी शक्ति नहीं है। Chief justice N V Ramana, justice D Y Chandrachud और जस्टिस सूर्यकांत ने भी बेंच ने यह कहा संकेत देते हुए कि अपनी तरफ से एक टास्क फोर्स का गठन करेगी, साथ ही साथ फ्लाइंग स्क्वाड यानी उड़न दस्ते भी बनाए जाएंगे। और हालांकि कोर्ट ने की सुनवाई शुरू होने से पहले केंद्र ने नया हल्फनामा दाखिल कर दिया। कोर्ट ने दिल्ली सरकार को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कोर्ट ने यह भी साफ कह दिया कि दिल्ली सरकार प्रदूषण से लड़ने में गंभीर प्रयास नहीं कर रही है, उसका पूरा जोर सिर्फ अपने विचार प्रकट करने में है। कोर्ट ने दिल्ली में स्कूलों को खोले जाने पर भी सवाल खड़ा कर दिया है। वहीं दिल्ली सरकार के लिए पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने भी जजों को यह बताया है कि दिल्ली में स्कूल खोलने का निर्णय किस वजह से लिया गया है। और इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने मीडिया में देखा है कि हमें ऐसे खलनायक की तरह दिखाया जा रहा है।
जो दिल्ली के बच्चों का स्कूल बंद करवा देना चाहता है, जबकि हमने ऐसा कुछ भी नहीं कहा और हम कोई राजनीतिक दल से नहीं हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सफाई दें। सिंघवी ने यह भी कहा, सहमति जताते हुए कह दिया कि जजों ने स्कूल बंद करने का आदेश नहीं दिया था, सिर्फ सवाल पूछे थे। राजस्थान के जयपुर में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पॉजिटिव सभी नौ मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आ गई है। राजस्थान स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक सभी मरीजों को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है और साथ ही उन्हें सात दिनों के लिए भी क्वारंटीन में रहने के लिए सवाल दिए गए थे। और बता दें आपको कि राज्य में पहली बार पांच दिसंबर को ही जयपुर में नौ लोगों को कोरोना वायरस के स्वरूप ओमिक्रॉन से संक्रमित होने की पुष्टि हुई थी। इनमें चार लोग दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे और पांच उनके संपर्क में आए और उनके रिश्तेदार थे। अधिकारियों ने बताया कि दक्षिण अफ्रीका से लौटे परिवार सहित उनके संपर्क में आए चौंतीस लोगों के नमूने लिए गए हैं और इसके साथ ही जिनमें से नौ लोगों के ओमिक्रॉन से संक्रमित होने की पुष्टि हुई, जबकि पच्चीस लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। बता दें कि ओमिक्रॉन वेरिएंट का सबसे पहला मामला कर्नाटक में दो दिसंबर को आया था। देश में अब तक इस वेरिएंट से तेईस लोग पॉजिटिव हुए हैं और ओमिक्रॉन के सबसे ज्यादा दस मामले महाराष्ट्र में हैं। वैश्विक स्तर पर ओमिक्रॉन स्वरूप के दो हजार तीन सौ तीन मामले हैं। इस बीच डी सी जी ए ने भी बृहस्पतिवार को कहा कि भारत अपनी निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय यात्री उड़ानों को अगले साल इकतीस जनवरी तक निलंबित रखेगा। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस स्वरूप ओमिक्रॉन को लेकर बढ़ती चिंताओं के बीच एक दिसंबर को निर्णय किया था कि वो निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को पच्चीस दिसंबर से बहाल नहीं करेगा। उससे एक सप्ताह पहले ही उसने घोषणा की थी कि वो निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से शुरू करेगा। पाकिस्तान का एक ट्रेन ड्राइवर इन दिनों खूब सुर्खियां बटोर रहा है। आपको बता दें कि सुर्खियां बटोरने की असल वजह उसके द्वारा की गई एक अजीब हरकत सी बताई जा रही है, जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पर जमकर हो रही है। दरअसल इस ड्राइवर ने ऐसा कारनामा किया है जिसके बारे में सुनकर लोगों की हंसी निकल रही है। हालांकि उसकी इस लापरवाही पर पाकिस्तान के रेल मंत्री ने कार्रवाई करते हुए उसे और उसके सहायक को नौकरी से निकाल दिया है। आपको बताते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। दरअसल वजह ये रही कि उसे सजा मिली है और दरअसल ये भी कहा जा रहा है कि इस घटना का खुलासा सोशल मीडिया पर इससे जुड़ा एक वीडियो वायरल होने के बाद हुआ है। और इस वीडियो में एक शख्स लाहौर स्टेशन पर साथ में दही लेकर आता दिख रहा है, जबकि वीडियो बनाने वाला कह रहा है कि पैसेंजर ट्रेन के ड्राइवर असिस्टेंट है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि और इन लोगों ने दही लेने के लिए यहाँ ट्रेन रोकी है। अब ये दही लेकर ट्रेन लेकर जाने की जो तैयारी है वो साफ दिख रही है। असिस्टेंट ने बैठते ही ड्राइवर ट्रेन को स्टेशन से लेकर निकलने को कहा और इस वीडियो को देखकर लोगों को हंसी भी आ रही है और ड्राइवर की लापरवाही पर भी गुस्सा आ रहा है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो खूब शेयर भी किया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक वीडियो सामने आने के बाद से ही पाकिस्तान के रेल मंत्री आजम खान स्वाति ने ही ट्रेन के लोको पायलट राणा मोहम्मद शहजाद और उसके असिस्टेंट को निलंबित कर दिया है। रेल मंत्री ने सख्त हिदायत देते हुए कहा कि इस तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। व्यक्तिगत उपयोग के लिए राष्ट्रीय संपत्ति के इस्तेमाल की अनुमति किसी को नहीं दी जाएगी। केंद्र सरकार की तरफ से मिले प्रस्ताव पर बनी सहमति के बाद किसान संगठन की तरफ से गुरुवार को आंदोलन स्थगित कर दिया गया, यानी कि तीन सौ अठहत्तर दिनों के बाद किसान आंदोलन को स्थगित किया गया है। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक में चर्चा के बाद इस फैसले का ऐलान किया गया और इसके साथ ही ग्यारह दिसंबर को किसान अपने घर लौट जाएंगे। किसान नेता बलबीर सिंह राजेवाल ने कहा कि अहंकारी सरकार को झुका कर जा रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा कि आंदोलन खत्म नहीं हुआ, स्थगित हुआ है। मोर्चे खत्म हो रहे हैं, ग्यारह दिसंबर से घर वापसी होगी। और राजेवाल ने कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा बरकरार रहेगा, हर महीने पंद्रह तारीख को बैठक होगी और किसानों के मुद्दे पर आंदोलन जारी रहेगा। चुनाव में उतरने सवाल पर उन्होंने कहा कि मोर्चा चुनाव नहीं लड़ेगा, जबकि किसान नेता हन्नान मौला ने कहा कि आजादी के बाद ही ये सबसे बड़ा आंदोलन है, सबसे शांतिपूर्ण आंदोलन रहा है। और किसान मोर्चा ने कहा कि पंद्रह जनवरी को फिर बैठक बुलाई गई है। संयुक्त किसान मोर्चा ने इसे बड़ी जीत करार देते हुए कहा कि अगर सरकार ने अपने वादे पूरे नहीं किए तो फिर से आंदोलन होगा। मोर्चा ने कहा कि इसके जैसा आंदोलन ना कभी हुआ है और ना होगा। इससे पहले किसानों की लंबित मांगों पर सरकार की तरफ से कृषि सचिव के हस्ताक्षर से चिट्ठी भेजी गई थी और उसके बाद संयुक्त किसान मोर्चा ने बैठक की। इससे पहले संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक को लेकर भी सवाल उठ रहे थे और पांच सदस्य कमेटी के सदस्य अशोक धावले ने कहा कि सरकार की तरफ से मिले नए मसौदे पर आज बैठक में चर्चा की जाएगी। उसके बाद ही आंदोलन खत्म करने को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से फैसला लिया जाएगा। काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से तेईस दिसंबर को काशी आएंगे और इस दौरे पर वो काशी वासियों को पंद्रह सौ करोड़ रुपए की सौगात देंगे। इसमें आपको बता दें कि सिर गोवर्धनपुर में भी संत रविदास मंदिर में बने लंगर हॉल को भी श्रद्धालुओं के लिए समर्पित किया जाएगा और इसके अलावा छह वार्डों में होने वाले कार्यों के साथ ही लहराता से भी मोहन सराय तक के फोर लेन सड़क का भी शिलान्यास करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काशी आगमन की तैयारियां तेज हो गई हैं। वो स्वदेश मंदिर अमराहा में भी जाएंगे और वो काशी समेत पूर्वांचल के किसानों के साथ वहां संवाद भी कर सकते हैं। संत रविदास मंदिर में दूर दराज से आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए लंगर हॉल भी बना रहा है और इसके साथ ही करीब साठ करोड़ की लागत से बनने वाले इस हॉल में बैठकर ही बड़ी संख्या में श्रद्धालु लंगर प्रसाद ग्रहण कर सकेंगे। इसके अलावा खिड़कियां घाट में भी छह वार्डों में होने वाले कार्य समेत कुल आठ सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। एस के एम ने एक साल के लंबे प्रोजेक्ट के बाद ही आखिरकार अपने आंदोलन कल बृहस्पतिवार को वापस ले लिया है। केंद्र सरकार द्वारा किसानों की सभी मांग मानने के बाद किसानों ने अपने आंदोलन को वापस लेने का फैसला लिया है। राजस्थान के किसान आज ही अलवर शाहजहांपुर बॉर्डर से हटेंगे और किसानों के हटने के बाद आज एक साल के बाद दिल्ली जयपुर हाईवे खुलने वाला है। संयुक्त किसान मोर्चा के राजस्थान विंग ने बताया कि शुक्रवार को सुबह जनरल मीटिंग में ही मोर्चा शाहजहांपुर कीड़ा बॉर्डर से हटेगा और एक साल तक चले इस सफल आंदोलन के बाद किसानों ने इस फैसले फैसला लिया है और संयुक्त किसान मोर्चा बॉर्डर से हटने के बाद गांव-गांव किसान आंदोलन सफल बनाने के लिए किसानों का धन्यवाद करने के लिए एक कैंप चलाएगा। सरकार के प्रस्ताव पर मंगलवार को ही संयुक्त किसान मोर्चा की असहमतियों के बाद ही बुधवार को ही केंद्र सरकार ने नया प्रस्ताव भेजा है। आंदोलन खत्म करवाने के दबाव के तहत केंद्र सरकार ने नए मसौदे में प्रदर्शनकारियों पर से ही तत्काल केस वापस के साथ ही न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एम एस पी कमेटी को लेकर भी सरकार ने स्पष्ट किया है कि ये कमेटी तय करेगी कि सभी किसानों को एम एस पी मिलना किस तरह से सुनिश्चित किया जाए। मुआवजे को लेकर सहमति जताते हुए बिजली बिल को लेकर कहा गया है कि संसद में लाने से पहले संयुक्त किसान मोर्चा से चर्चा की जाएगी और सरकार के नए प्रस्ताव पर संयुक्त किसान मोर्चा की पांच नेताओं की कमेटी ने नई दिल्ली में बैठक की और फिर सिंघू बॉर्डर पर मोर्चा की बड़ी बैठक में प्रस्ताव को मंजूर कर लिया गया। सहमति का ऐलान करते हुए किसान नेताओं ने कहा कि सरकार द्वारा प्रस्ताव को लेकर आधिकारिक ऐलान करने के बाद धरना खत्म करने का ऐलान किया है। हालांकि एम एस पी पर गारंटी के लिए किसानों का संघर्ष अभी भी जारी है। इसके लिए किसान पंद्रह जनवरी को दिल्ली में एक मीटिंग भी करेंगे, जहां पर आगे की रणनीति तय की जाएगी।